आज की काहानी है मिश्टर चू नाम के आदमी की जो विक्संस की दुनिया में जाकर उनके साथ संबोग करता है उसके बाद उसके साथ क्या होता है ये जानेंगे हम आगे फिडियो में इस फिल्म का नाम है दो एरोटिक गोश इस्टोरी थिरी मुवी के सुरुवात में हमें मिश्टर चू को दिखाया जाता है जो एक ढाबे पर आते हैं जहां कुछ लोग बोजन कर रहे होते हैं मिश्टर चू भी वहाँ खाना खाने लग जाते हैं कुछ तेर बाद उसी ढाबे पर मिस लिव नाम की लेडी आती है जिसे उस रेश्टूरेंड में बैटे कुछ मवाली लोग एक लड़का समस्ते हैं और उसे अपने साथ खाना खाने का नियोता देते हैं क्योंकि मिस लिव ने बिलकुल एक मर्द की तरह कपड़े पहने हुए थे बैसे वे चाइना में लड़का वया लड़की किसी के दाड़ी नहीं होती मिस लिव उनके इस प्रस्ताप को ठुकरा देती हैं जिसकी वज़े से उन मवालीों को गुस्सा आ जाता है और वे उस पर हाता पाई करने लगते हैं इसी वीच वे देखते हैं कि मिस लिव एक लड़का नहीं बलकि एक लड़की है तो वे सभी मिलकर उसके साथ जबजश्ती करने की कोशिश करते हैं मिस लिव हेल्प के लिए चिलाने लगती हैं तब इडावे के अंदर बैटा मिस्टर चू उन मवालीों को मार कर मिस्टर लिव को उन मवालीों के चंगुल से छोड़ा लेता है और उसे अपने साथ लेकर वहाँ से भाग जाता है भागते भागते बेएक मौंग के आस्रम पहुंसते हैं आस्रम में पहुंस कर वे देखते हैं कि वहाँ एक आदमी है जो की काफी छोटा है उस आदमी के सामने एक कुत्ता भी साल दानव की तरह लग रहा होता है वो कुत्ता उन्हे काटने की कोशिश कर रहा होता है मिश्टर चू और मिस्ट लिव उस कुत्ते को वहाँ से भगा कर उसके पास जाते है मौंग के पास जाने पर मौंग उससे कहता है कि मुझे उस लेम के पास ले जाओ मिश्टर चू उसे उस लेम के पास ले जाते हैं जा मौंग कुछ मंत्रा पढ़कर खुद को बढ़ा कर लेता है ये देखकर वे दुनों डर जाते हैं और उस मौंग पर तलवार तान देते हैं, तो वो मौंग उनसे कहता है कि मैं एक डीमन नहीं हूँ, मैं एक मौंग हूँ, मेरा नाम है वीक, मुझे मेरे गुरु ने सिखाय था कि कैसे हम अपने सरीर को छोटा बड़ा कर सकते हैं, ये सुनकर वे दोनों रिलैक्स हो जाते हैं उसके बाद मिस्ट लिव नहाने चली जाती हैं, और मौंग और मिस्टर चू बाते करने में लग जाते हैं, तब ही आस्मान में बिजली गिरती हैं, उस बिजली के वज़े से उस मौंग को थोड़ी चोट लग जाती हैं, पर बिजली के लिव पर गिरने से पहले उसके चार और तरप एक सिल्ड बन जाती है ये देखकर वो मौंग हैरान हो जाता है और वो मिश्टर चू से पुछता है कि तुम्हारा जनम कब हुआ था मिश्टर चू उसे कुछ टेट बताता है उस टेट का कैलकुलेशन करने पर वो मौंग काफी खुश हो जाता है वो मिश्टर चू जब मिश्टर चू की नजर दिवार पर बनी एक पैंटिंग पर जाती है। लड़की को वापस देख सकता हूँ तो मौंग पहले तो मना करता है। मिश्टर चू उस लड़की को देखने के लिए कुछ भी करने को तयार था। इसलिए वाँ मौंग के मदस से उस दिवार के उस पार नरक में चला जाता है। नरक में जाने पर उसे वो ही पैंटिंग वाली लड़किया दिखती हैं जो नित्य कर रही होती है। मिश्टर चू उसमें से एक लड़की को एक कमरे में ले जाता है और उसके साथ खपा गप करने लग जाता है। इस कारे करम को वे दो लड़किया बार दिवार के छेश से देख रही होती है। उनकी काम किर्या को देखकर उनके अंदर की वासना बढ़ा कुड़ती हैं और वे अपनी उंगली से खुद को शंतुष्टी परदान करने में लग जाती हैं। कारे करम खत्म होने के बाद वो लड़की मिश्टर चू को उसके नाम से बुलाती हैं। ये सुनकर मिश्टर चू थोड़ा शौक हो जाता है। वो उससे फुषता हैं कि तुम्हें मेरा नाम कैसे जानती हो। मैंने तो बताया ही नहीं है। इस पर वो लड़की बताती हैं कि उसका नाम मेंग है। उसके पापा एक जोतिशी थे जो पास्ट और फुचर के बारे में प्रेडिक्ट कर देते थे। उन्होंने मिश्टर चू नाम का आदमी धरती से आकर उससे साधी करेगा। उसके बाद ही मेंग इस धरती पर वापस आ सकेगी। अब मिश्टर चू को भी मेंग से प्यार हो गया था इसलिए वो भी उसके साधी करने के लिए राजी हो जाता है। आगे उस कमरे में लेडी से पाती हैं। जब हो मिश्टर चू को देखती हैं तो हो उसकी खातीदारी करने के लिए रात की पाटी की तयारी में चूट जाती हैं इधर बार दुनिया में मिश्लिव उस मौंग से पुछती हैं कि मिश्टर चु कहा है तो वो मौंग उसे उस दिवार के पास लाकर कहता हैं कि वो इसके अंदर गए हैं ये सुनकर मिश्लिव को लगता हैं कि वो मौंग उसके साथ मज़ा कर रहे हैं इसलिव उनसे बार-बार पुशने लगती है लेकिन हर बार मौंग का जवाब ही होता कि वो इस दिवार के अंदर गए है अंदर मौंग किसी तरह उसे कन्वेंस करने में सफल हो जाते हैं अंदर नरक में रात को लेडी सीप ने मिश्टर चू की खातीदारी के लिए एक पार्टी रखी थी और सभी नाज काना करने में मस्कूल थे लेडी सीप मिश्टर चू को ड्रिंक ओफर करती है पहले तो मिश्टर चू ड्रिंक करने से मना कर देते हैं पर वहां मौजू सभी लोगों की कैने पर उन्हें सराप पीनी ही पड़ती है धिरे धिरे मिश्टर चू को इतनी सराप पिला दी जाती है कि उन्हें चक्कर आने लग जाते हैं और वो होई पर गिर जाते हैं तब ही उस पार्टी में एक आदमी आता है जो हां मौजू सभी लड़कियों को मार पिट करके उनके साथ जबजस्ति करने लग जाता है और उनके साथ गपा गप करके उनकी हालत खराब कर देता है अपनी हवस पुजाने के बाद वो मिंग को लेकर वहां से चला जाता है जब मिश्टर चू को होस आता है तो वहां पड़ी लड़कियों से मिस्क मेंग के बारे में पुशता है तो लड़किया बताती हैं कि एक डीमन चिवयान उससे लेकर चला गया है इस बास से गुचसा होकर मिश्टर चू उस चिवयान को मानने चला जाता है जहां पर वो चिवयान के साथ फाइट करता है इस फाइट में मिश्टर चू चिवयान के पेट में तलवा डाल देता है तब ही वहां पर चिवयान का हमसकल मिंग को लेकर आता है और यहां पर मिश्टर चू को पता चलता है कि उस पार्टी में लड़कियों के साथ गपागप करने वाला कोई और नहीं बलकि लेडी सीप ही थी दरसल चुयान हैल गेट की रक्षा करता था जिसकी वज़े से लेडी सीप इस धर्ती पर नहीं आ सकती थी इसलिए वो उससे मानना चाहती थी ताकि वो इस नरक से बाहर की दुनिया में आ सके क्योंकि अब चुयान मर चुका है तो उसका रास्ता भी साप हो गया है उसके बाद वो मिष्टर चू को काल कोट्री में बंद कर देती है इधर बाहरी दुनिया में मिसम्स लिव और वो मौंक अभी भी उसके बाहर आने का इंतजार कर रहे होते हैं मिसम मौंक से पुस्ति हैं कि अगर मिश्टर चू 24 गंटे के अंदर बार नहीं आया तो वो नहीं आदमी रहेगा और नहीं वो भूत बनेगा वो नरक और दुनिया के बीच कैद होकर रह जाएगा एस सुनकर मिश्ट लिउस मौंक से खुद भी उस दिवार के अंदर जाने की जीत करने लगती हैं ताकि वो मिश्टर चू को उस नरक से बाहर ला सके अंदर नरक में लेडी सीप की जीत की खुशे में पाटी कर रही होती हैं वो ही एक साइड में महें काफी उदास बैटी हु मिश्टर चू को काल कोट्रिन में बांदा हुआ होता हैं मैंग हुआ मौजद गार्ज को मार कर उसे वहां से भगा रही होती हैं तब ही लेडी सीप के आदमी हुआ पर आ जाते हैं और मिश्टर चू को लेकर लेडी सीप के सामने पेस किया जाता हैं लेडी सीप अपने मू लेडी सिप मिश्टर चू के साथ इतना घपागप करती है कि मिश्टर चू के मुझसे फीज बार आने लगती हैं तब ही लेडी सिप को बार किसी के होने का अंदेशा होता है जब वहां कपड़े पहन कर बार आती है तो मैंग और उसकी सिष्टर लेडी सिप का ध्यान देती है जब वह खुद आने की कोशिश करती है तो लेडी सिप उसे पकड़ लेती है इधर बाहर दुनिया में मौंक और मिस्ट लिव मिश्टर चू के आने की उम्मिद छोड़ चुके होते हैं तब ही मिश्टर चू उस हेल गेट से बाहर आ जाता है बाहर आने पर वे दे कि मिश्ट चू से अपनी वर्जिनिटी तुड़वा कर उनसे साधी करेगी तो वो फिर से ठीक हो जाएंगे और उनकी ताकत वापस आजाएगी ये सुनकर मिस्ट लिव कहती हैं कि ये काम मैं करूंगी लेकिन मिस्ट लिव इतनी बोली होती हैं कि उसे लड़के लड़किय की बीच होने वाली खपागब का आईडिया ही नहीं होता इसलिए मौंग और लिव मिलकर किसी तरह मिस्ट चू से संबोग करने में कामयाब हो जाते हैं गबागब करने के बाद मिस्ट चू की ताकत वापस आजाती हैं मिस्ट चू जब होश में आता है तो वो सिरफ मिंग क नाम जपरा होता है जिसे सुनकर मिस्ट लिव को काफी बुरा लगता है और वहाँ भाग कर उस हैल गेट के पास आजाती हैं तब ही हैल गेट से एक हाथ निकलता है और वो हाथ मिस्ट लिव को अंदर की तरफ खीच लेता है नरक में में को बहुत बुरी तरह से टोचर कर रहे होते हैं तब ही लेडी सिफ का एक आदमी मिस्ट लिव को लेकर लेडी सिफ के पास आता है लेडी सिफ लिव से पुछती हैं कि तुम मिश्टर चू की क्या लगती हो लिव बताती हैं कि वो मिश्टर चू की वाइप है यह सुनकर लेडी सिफ अपने आदमियों से कहती है इसे तयार करके मेरे बेडरूम में लाओ इसे तो मैं वहाँ पर ठीक करूंगी उसके बाद लेडी सिप के आदमे मिस्ट लिव को पकड़ कर ले जा रहे होते हैं यहाँ पर मिस्ट लिव की नजर मिंग से टकराती हैं वे एक दूसरे को देखने लगते हैं बाहर दुनिया में अब भी मिस्ट चू मिंग का नाम जप रहा होता है और मौंग मिस्ट चू की देखवाल कर रहा होता है जब मिश्टर चू को पुरी तरह से होसा जाता है तो मौंग मिश्टर चू को बताता है कि मिश्ट लिव ने उसके साथ अपनी वर्जिनरे तोड़वा कर उसे ठेक किया है उसे अब मिंग को भुल जाना चाहिए आगे मिश्टर चू उस मौंग को बताता है कि उसने चिवयान को मार दिया है लेडी सेप के कहने पर एस सुनकर मौंग उसे कोस्तेवे कहता है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि चिवयान हैलगेट की रक्षा करता था जो विक्षन्स को हमारी दुनिया में आने से रोकता था आगे मिश्टर चू मौंग से फुस्ता है कि वो लेडी सीप कौन थी तो मौंग उसे बताता है कि वो लेडी सीप कोई औरत नहीं बलकि एक विक्षन्स है विक्षन एक लोमडी होती है जो अजारों साल तक तपश्या करके एक इंसानी रूप धारन कर लेती है उन दोनों के बीच ए सब बात चीज चली रही होती है कि तभी मिश्टर चू आसपार नजर दोडाता है तो उसे मिस्ट लिव कही नजर नहीं आती फिर वे दोनों मिस्ट लिव को ढूणने लगते हैं उन्हें हैल गेट के बार मिस्ट लिव का एक कपड़ा मिलता है जिसे देखकर वे समझ जाते हैं कि मिस्ट लिव हैल गेट के अंदर चली गई है मिश्टर चू लिव को बचाने के लिए उस मौंग को भी अपने साथ उस हैल में चलने के लिए बोलता है पर मौंग उसे साप मना कर देता है पर मिश्टर चू उस मौंग को जबजस्ती अपने साथ उस हैल में लेकर चला जाता है हैल में पहुंशने पर वेवाँ सेनी कुछ से लड़ाई करके मेंग को बचाने में सफल हो जाते हैं उसके बाद वे तीनों मिलकर लिव को बचाने जाते हैं जहां पर वो लेडी सीप की लिव के साथ खुद को रगड रही होती है इससे देखकर वे तीनों एक प्लैन बनाते हैं वो मौंक एक मंत्र पढ़कर खुद को एक छोटे रुप में बदल लेता है और मेंग जाकर लेडी सीप के साथ खुद को रगड रही होती है मौका पाकर वो मौंक लेडी सीप की काली गूफा में गोच जाता है क्योंकि यह काफी छोटा था वो लेडी सीप की काली कूफा से होते हुए पेट में चला जाता है पेट में जाकर वो लेडी सीप के अंदर लात मानने लगता है जिस कारण लेडी सीप को स्टोमक पैन होना शुरू हो जाता है वो मिंग को धक्का देकर खुश से अलग कर देती है तबी कमरे में मिश्टर चू भी आ जाता है तो लेडी सिप के साथ फाइट करने लग जाता है पर स्टोमक पैन होने की वज़े से लेडी सिप कुछ नहीं कर पाती मौका देखकर मिश्टर चू मैंग और लिव को लेकर वाँ से निकल जाता है अब लेडी सिप को भी पता चल गया था कि उसके पेट के अंदर कोई है इसलिए वो अपने पेट को हिलाने लगती है जिसकी वज़े से मौका संतुलन बिगडने लग जाता है आगे मिश्टर चू उन दोनों को लेकर वाँ से निकल रहा होता है तभी लेडी सिप के आदमी उस पर हमला कर देते हैं वे तिनों किसी दरों उन सेने को से निपटने में कामयब हो जाते हैं कि तभी वाँ पर लेडी सिप आ जाती है वो अलग-अलग रूपों में उन पर हमला करना शुरू कर देती है पर वे किसी न किसी तरह किसे लेडी सिप को हराने में कामयब हो जाते हैं और वो मौंग पी लेडी सिप के सरी से बाहर आने में सफल हो जाता है इन सब में मिस लिउ की मौत हो जाती है मिसलिव की मौत के बाद मौंग मिश्टर चु को मैंको हैल और धती की बीस की दुनिया में रह कर चिवयन की जगो उस हैल किट की रेक्षा करने का दाइत्व सौप देता है और यहाँ पर फिल्म खत्म हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई